Assalamu alaikum everyone, I hope you are doing great और आज जो हमारा टोपिक है वो है Solution of Simultaneous Linear Equations Using Cramar Rule बिछली तो हमारी वीडियो थी, उसमें हमने कवर किया था जो Matrix Inversion Method इसमें हम कवर करेंगे Cramar Rule को, ठीक है? और ये इंतहाई important topic है, long question के हवाले से के अक्सर ही exams में कोई आपके assessment है उसमें आजाता है बहुत ही important है और अगर आप steps को follow करेंगे तो बहुत ही असानी से आप इसको समय सब्सक्राइब करेंगे और बिच्चों को अक्सर ही इसमें confusion देती है बस आपने video को बहुत से देगना है, skip नहीं करना और आपने steps को follow करना है, आपका camera रोजाएगा तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं सेम जिसना हमने matrix inversion में बात की थी इसमें भी बात करेंगे आपको कोई भी equation दे दी जाती है, ax plus by is equal to m, cx plus by is equal to n इसमें इस equation आपको दे दी जाती है, तो फिर उसके बाद आपको क्या कहा जाता है कि इसको solve करें क्रेमर रूल के दूडिक है, सबसे पहले आपने ax is equal to b की form में इसे लिखना होता है फिर उसके बाद इसको x is equal to a inverse b की form में लेकर जाना होता है, जो के बाद में बन जाता है, आपने inverse लेना है तो a joint of a divided by उसका जो determinant होता है, अर्मर्टिप्लाएगे b matrix है, ठीक है तो सबसे पहले इसको solve कर लेते हैं, proof के लिए क्योंके इसका proof भी important होता है ठीक है, और यह आगे बहुत helpful होता है अब इसको देख लेते हैं, कि इसमें आप लेट कर लेते हैं a matrix, ठीक है, उसको हम लिख लेते हैं a, b, c, d ठीक है, और b matrix कहा देते हैं, वो हमारे पास है, right hand side में m और n और x matrix हम कहा देते हैं, हमारे पास यह जो x और y की alphabets है, ठीक है अब हमने क्या करना है, इसको हमने इस form में लेकर जाना है इस form में जब हमने लेकर जाना है, तो क्या होगा, सबसे पहले, आप a inverse के लिए क्या होगा, a determinant find करेंगे, और a determinant should not be equal to 0, ठीक है, वो 0 के equal नहीं होना चाहिए एक जब डिटर्मेंट यह तो कहरे, alphabetical values है, इसमें 0 तो नहीं आएगा, लेकिन जब numerical या mathematical values होंगी, तो 0 के equal determinant नहीं आना चाहिए, तभी सिर्फ inverse की अजासित करेंगे, तो किस करिए क्या करेंगे, इन दोनों को cross multiply करेंगे, a, d, minus, b, c, ठीक है, तो यह हमारे पास, a, d, minus, b, c, इसका determinant आदिक है, अब जब इसका adjoint लेंगे, adjoint of a करेंगे, तो वो क्या होगा, इन दोनों के position change कर दें, इन दोनों के sign change कर दें, ठीक है, अब हम अगर कर लें, इसको इस form में लिख लें, ठीक है, तो x is equal to a joint, d, minus, b, minus, c, a, और b क्या है, मारे पास, m, और n, और यह divide हो रहा था, यह मारे बज़ डिटर्मिन निकला था, a, d, minus, b, c, से, ठीक है, अब हम इसको ज़रा solve कर लेते हैं, यह मारे बस क्या बनेगा, इस रो को इसको अलम से multiply कर दिया, ठीक है, d, m, plus, minus, b, n, ठीक है, इसको इससे multiply किया, अब यह minus, c, into, m, plus, a, into, n, divided by, a, d, minus, b, c, अब हम इसको क्या करेंगे, मुझी simplify कर लेंगे, ठीक है, तो हम इसको लिख लेते हैं, यहाँ पर, यह आगया, मारे बास, dm, minus, b, n, minus, cm, plus, n, ठीक है, और यह है, divided by, a, d, minus, b, c, ठीक है, अब इसको, हम इस सी, इसको divide कर देते हैं, इस matrix के साथ, ठीक है, यह बंदेगा, dm, minus, b, n, divided by, a, d, minus, b, c, अब यह जो हमारे पास यहाँ पर, x matrix था, वो क्या था, किसके equal हमने लेट किया है, यहाँ से x की value यह आजेगी, तो उससे क्या होगा, अब हम x की value लिग लेते हैं, क्या देगी, dm, minus, b, n, divided by, a, d, minus, b, c, ठीक है, अब यह जो हमारे बास नीचे वाली term थी है, तो, a के determinant की equal है, ठीक है, तो, यह वाली term, क्योंकि हमने x के लिए value निकाल ली है, हम इसको let कर लेते हैं, यह a, x के determinant की equal है, ठीक है, तो यह हमारे पास, a, x का determinant, divided by a का determinant करेंगे, तो a की x की value आजेगी, ठीक है, इसी तरह हम y की, अगर हम लिख ले value, an divided by cm, an minus cm, ad minus bc, तो, यह हमारे पास a का determinant है, यह y की value निकाल ली है, इसी हमें a y को कह लेते हैं, को आगे हम solve करते हैं, मैं अगर आपको दिखाता हूँ, कोई भी question दिया हो, simply आप यह find कर लें, यह find कर लें, accept आएगी, आपको value निकाल अच्छा निकी ठीक है, ठीक है, आप in short, जो हमारे पास a, x है, ठीक है, वो हमारे पास equal है, यहां पर हम उसको लिख लेते हैं, m, b, n, d, ठीक है, वो कैसे, कि अब हमारे पास, यह उपर वाली term को अगर आप focus करें, ठीक है, यह हमारे पास a, x matrix है, ठीक है, a, x है, determinant d, a, x है, ठीक है, ठीक है, तो यह मारे पास a, x matrix है, अब इसका जब हम determinant लेंगे, तो देखे का आप यह सेम उपर वाली term बन जाएगी, ठीक है, अब m, determinant में क्या करते हैं, cos multiply करते हैं, dm, minus bn, यह देखे कि यह सेम term बन गी, इसी तरह यह a, x है, determinant था, उसको हमने matrix की form में लिखे दिया है, ताके असानी हो आपके लिए, जब भी आपको इस form में equation आए, तो आप उसको इस matrix में put करके सीधा determinant ले सकें, तो आपके question करेंगे, तो मजीद clarify आपके लिए हो देगा, अब हम ay की अगर हम बात कर लें, तो उसको हम लिख सकते हैं, इस वले को, ठीक है, इस वले को हम लिख लेंगे, सिंपली इस तरह कर लेंगे हैं, यह जो हमारे पास इस तरह हमने dm और bn को इस तरह लिखा था, ठीक है, इसी तरह हम क्या करेंगे, अगर अगर आप याद कर लेते हैं यह दो मैट्रिक्स को, अगर आप याद कर लेते हैं यह दो मैट्रिक्स को, और इन दो चीज़ों को, तो क्रैमर रूल आपके लिए बहुत ही असान है, ठीक है, वह कैसे, अब मैं आपको एक एक्जेम्बल करके दिखाता हूं, तो आप लिकीन माने आप आगे कहें कि क्रैमर रूल हमें क्वेस्टन में आये, तो हम उसको फटावट सॉल्फ करेंगे, अपने लोजानी दोग्ला करते हैं कि érenceक्षान बादार माने दोड़न एकक के इन गरा अपशलमि ने आपके सॉल्फजर करने दिखाता हूं, तो इसंटें प्रकेमर अपकुद्धं में आपको पता चलेगा पजाए कि इन दो मैट्रिक्स कि क्या इंपोर्ट्स हूं, ़िकी जल्दी से आपका question सौन होजे अब हम एक question कर लेते हैं ठीक है example ताकि आपके लिए clarify होजे असान होजे ठीक है तो सबसे पहले हम एक question कर लेते हैं एक 3x minus 2y is equal to 1 minus 2x plus 3y is equal to 2 अब सबसे पहले हमने क्या करना है a x is equal to b कर लिया इसको हमने x is equal to a inverse of b की form में लेके आना है अब हमारे पास यहां पर देखें a matrix क्या बना a matrix बन गया 3 minus 2 minus 2 3 ठीक है x हमारे पास क्या बना वही xy बन गया अब b matrix हमारे पास क्या बना 1 और 2 बन गया अब इन equations का देखें क्या फाइदा होता ठीक है अब हम अगर इन दोनों equation को equate कर लें इन दोनों equation को ठीक है अब यह वली generic equation है यह वली हमें question given है ठीक है अब a x हमारे पास matrix क्या बनेगा यहां सिफ अब गोर करें a x क्या है m m m यहां पर क्या y b b हमारे पास क्या है minus two यह देखें यह B और यह बने अब N, N हमारे पास क्या है, आपर 2, D, D मारे पास क्या है, आपर 3, ठीक है, यह मारे पास AX बन गया, इसी का हम ले लेते हैं, एक पास बनेटर्मिनेट, ठीक है, डीक है, डीक है, डीक ले लिया, तो 1 इंटो 3, प्लस, मारे पास, मारे पास बन गया, तो 3, मारे पास, प्लस होगे, 4, यह 7 आ गया, आपके बास, ठीक है, आप हमने क्या करना है, यह इसी तरह, AY मैंट्रिक्स लिख लेते हैं, सबस्ब करें ? ऊछ देखना है यहांपर है एजिए आपने इक्वेस्टन आपने में रखना है अगर यह आपको याद हो गया तो इस तरह मैं सिपके लिख रहा हूं इसी तरह देख की क्वेस्टन सोलब अपर यहांद करनी दूस्य होती निया बस यह आपको चीज़े याद करने की दूर्ब पड़ेगी तिक है अब इसका में डिटर्मिनेंट ले लिया वो क्या देगा 3 इंटू 2 माइनस माइनस 2 इंटू 1 ठीक है क्या बन गया 6 अग्री अब एक्स और ये डिटर्मेंट आचुके हम एक उडियस टर्मेंट ले लेते हैं रहते हैं वह क्या आदेगा 3 कि की तूर्ट है कि टीक है कि माइनस इंटू इंटू मनुक्राइब 329 माइनस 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 प्लस होगे फोर यह फाइफ होगया अब X की वैल्यू किसना आएगी यह देखें अब ऑग एक्सक्राइब इवाइड बाइड बाइड एका डिटर्मिनेट ठीक है यह देखें बहुत ही असानी से सिर्फ देख एक वसन आपका स्वाल होगा सिर्फ आपने क्या करना है इंडो मैट्रिक्स को याद कर लेना इल्फबेटिक लिए ठीक है यहां से बस आपने पिर जो कॉस्टन की बन होगा आपने दे लेना एम अच्छा है में यह था यह आ गया बी था यह यह आ गया इससे आपने सिर्फ यह मैट्रिक्स बनाना सीख लेना प्रैक्टिस से यह याद करके एक्स और वाय की देखें इतने चोटे दो तिन स्टेप में एक्स और वाय की वैल्यू फाइंड हो इती है मैट्रिक्स इंवर्जियन जो मैट्ड़ था वो भी आपकी एक्स और वाय की वैल्यू फाइंड होती है कि सिर्फ आपने यह इंपोर्टन जो है ना एक्वेशन दिने याद करना ताकि आप यहां से एक्वेड करके सिम्मेट्रिक्स बना सकें ठीक है आई होप आपको यह वीडियो हैल्फूल लगी होगी तो इस चैनल को लाज जो है नेक्स वीडियो में तब तर के लिए अपना प्यार रखें अलाव प्लिश टिक क्यों कि आप